तो स्वागत है आप सभी का exams with MS YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं Class 12th Biology का एक और मॉडल पेपर। दोस्तों ये मॉडल पेपर का यूज़ आप अपनी परीक्षा की तैयारी के लिए कर सकते हैं Biology सब्जेक्ट के लिए। तो चलिए देख लेते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न इस मॉडल पेपर में हैं। दोस्तों ये केवल मॉडल पेपर है, इसका यूज़ आप अपनी तैयारी में कर सकते हैं। परीक्षा में यही क्वेश्चंस आएंगे ऐसा मैं नहीं कह रहा कह रहा हूँ, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज का अपना ये मॉडल पेपर। तो सबसे पहले हमारे बहुविकल्पी प्रश्न आ जाते हैं, तीन घंटे पंद्रह मिनट मिलते हैं, हम जानते हैं। तो सबसे पहले बहुविकल्पीय प्रश्न आते हैं हमारे पास। सबसे पहला प्रश्न है कि विभिन्न कीटों के मुख्य उपांग किसका उदाहरण है? तो ये उदाहरण होते हैं समजातता के। अगला प्रश्न है हमारे पास कि बीटी फसलों के उत्पादन में, बीटी फसलों के उत्पादन में निम्नलिखित में से कौन भाग लेता है? तो जीवाणु भाग लेते हैं, बीटी बैसिलस थुरिंजिएंसिस नामक बैक्टीरिया भाग लेता है बीटी विष के निर्माण में, और उन्हीं का यूज़ किया जाता है बीटी फसलों में। ये जैव प्रौद्योगिकी यानी कि बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है कि डीएनए के खंडों को आपस में किस एंजाइम से जोड़ा जाता है? तो डीएनए के खंडों को आपस में लाइगेज एंजाइम से जोड़ा जाता है। अगला प्रश्न है हमारे पास कि ताजमहल को किसके प्रभाव से खतरा बना हुआ है? तो ताजमहल को SO2 गैस से खतरा बना हुआ है, क्योंकि ये जल से, वर्षा के जल से रिएक्ट करके H2SO4 या H2SO3 बना देता है, जो कि संगमरमर यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट पर गिरता है, तो फिर वो कैल्शियम सल्फेट में उसको कन्वर्ट कर देता है। इससे क्या होता है कि ताजमहल की चमक धीरे-धीरे कम पड़ती जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब एक एक नंबर के क्वेश्चन आ गए हैं, छोटे क्वेश्चंस हैं जो कि हीमोफीलिया को ब्लीडर रोग क्यों कहते हैं, इसका आंसर देना है। इसके बाद है पारक्रमण क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। दोस्तों ये जो छोटे क्वेश्चन है इनका आंसर आपको आधे पेज तक में लिखना होता है। और कुछ तो जैसे ये क्वेश्चन है, शहतूत के रेशम कीट का वैज्ञानिक नाम लिखिए, तो बॉम्बिक्स मोराई, आप एक ही वर्ड लिख देंगे कि शायद एक वर्ड लिख देंगे या एक लाइन लिखेंगे कि शहतूत के रेशम कीट का नाम बॉम्बिक्स मोराई होता है। ठीक है, तो ये छोटे क्वेश्चन है, एक एक नंबर के लिए ये प्रश्न होते हैं। अगला प्रश्न है, सिरका के उत्पादन में किन जीवाणुओं का उपयोग होता है। नेक्स्ट है हमारे पास जैव प्रौद्योगिकी से आप क्या समझते हैं। तो यहाँ पे एक नंबर में ये प्रश्न है, तो यहाँ पर इसकी आप केवल परिभाषा लिख देना कि जैव प्रौद्योगिकी क्या होती है। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, इसमें दो दो नंबर के प्रश्न आ जाएंगे। तो सबसे पहला प्रश्न है दो नंबर का कि एक संकर और द्विसंकर में आपको अंतर बताना है, विभेद करना है। विभेद का मतलब अंतर ही होता है, तो एक संकर और द्विसंकर में आपको अंतर बताने हैं। अगला प्रश्न है टेम्पलेट और रज्जु और टेम्पलेट रज्जु और कोडिंग रज्जु में क्या अंतर है। तो दो क्वेश्चन अंतरों पर आधारित है। अगला प्रश्न है भौतिक समय सारणी क्या है, कौन सा महाकल्प सरीसृप युग कहलाता है और क्यों।
अगला प्रश्न है कि पारजीनी जंतु से आप क्या समझते हैं? पारजीनी जंतु से आप क्या समझते हैं? अगला प्रश्न है हमारे पास कि उत्प्रेरक परिवर्तक पर टिप्पणी लिखिए। उत्प्रेरक परिवर्तक पर टिप्पणी लिखनी है। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन हिंदी के जो शब्द हैं, जैसे उत्प्रेरक परिवर्तक हो गया या पारजीनी जंतु हो गई, ये सभी एनसीईआरटी के जो हिंदी वाली बुक होती है वहाँ से इस प्रकार के क्वेश्चंस बने हैं। और कुछ पिछले एक दो सालों से एनसीईआरटी से बायो के क्वेश्चंस बहुत आ रहे हैं। तो एनसीईआरटी अगर आपने नहीं पढ़ी है तो आप कोई एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन बैंक या फिर एनसीईआरटी बेस्ड बुक से अपने इस प्रकार के प्रश्नों की तैयारी कर सकते हैं। अगला प्रश्न हमारे पास क्वेश्चन नंबर चार स्टार्ट हो गया है और चार का जो पहला प्रश्न है, का शियान या कलम पर आपको टिप्पणी लिखनी है। शियान या कलम पर आपको टिप्पणी लिखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमें मिल जाता है तीन नंबर के लिए कि अंड जनन क्या है, ठीक है, और अंड जनन की संक्षिप्त व्याख्या करनी है। अंड जनन क्या है, आपको इसकी संक्षिप्त व्याख्या करनी है। चलिए अब चलते हैं अपने अगले प्रश्नों पर। चौथे प्रश्न का ही गा प्रश्न है कि जनसंख्या विस्फोट के कौन-कौन से कारण हैं। तो जनसंख्या विस्फोट के क्या-क्या कारण हैं वो आपको बता देना है, जैसे कि अशिक्षा हो गया, बेरोजगारी हो गई, भारत की गर्म जलवायु हो गई, या दुनिया में और भी रीजंस होते हैं जो कि जनसंख्या विस्फोट के कारण होते हैं, उनको आप बता सकते हो। भारत में गर्म जलवायु भी यहाँ की जनसंख्या वृद्धि का एक प्रमुख कारण है। अशिक्षा है, बेरोजगारी है, और भी कारण है। काफ़ी इजी क्वेश्चन होता है ये, आप जानते हैं इसको, तीन नंबर में ये पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, लिंग गुणसूत्रीय ट्राइसोमी पर टिप्पणी लिखो। लिंग गुणसूत्रीय ट्राइसोमी पर आपको टिप्पणी लिखनी है, तीन नंबर मिल जाएंगे आपको। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर फाइव स्टार्ट हो गया है कि ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, जिसको मानव जीनोम प्रोजेक्ट कहते हैं, उस पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट पर आपको नोट लिखना है। हर एक क्वेश्चन बैंक में ये क्वेश्चन, प्रश्न हमें मिल जाएगा। मिलर के प्रयोग का वर्णन कीजिए तथा नामांकित चित्र बनाइए। तो मिलर का प्रयोग जो होता है उसका भी नामांकित चित्र भी मिल जाएगा और उसके बारे में भी आपको क्वेश्चन बैंक्स में मिल जाएगा। अगला प्रश्न है कि पादप प्रजनन का महत्व बताइए। और उसके बाद जो प्रश्न है कि जैविक खाद पर यानी कि बायो फर्टिलाइजर्स पर आपको टिप्पणी लिखनी है। जैविक खादें क्या होती हैं पहले ये लिख देना, फिर उनके उपयोग लिख देना, उनसे क्या-क्या लाभ हैं ये लिख देना। तो एक, एक या दो पेज का आपका क्वेश्चन का आंसर ये बन जाएगा आराम के साथ, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, तीन नंबर का क्वेश्चन ये भी होगा कि प्रतिबंध एंजाइम क्या है, इनका कार्य लिखिए। दूसरा प्रश्न है छठे का कि जीन चिकित्सा से आप क्या, जीन चिकित्सा से आपका क्या अभिप्राय है, जीन थेरेपी से आपका क्या अभिप्राय है। गंभीर संयुक्त प्रतिरक्षा न्यूनता एस सी बीमारी का उपचार कैसे होता है। तो तीन नंबर का ये प्रश्न है और इस प्रश्न के दो पार्ट हैं। एक पार्ट तो यहाँ तक है कि जीन चिकित्सा से क्या अभिप्राय है और दूसरा है संयुक्त गंभीर संयुक्त प्रतिरक्षा न्यूनता एस सी I D बीमारी का उपचार कैसे होता है। अगला प्रश्न है सहजीवन पर आपको टिप्पणी लिखनी है। सहजीवन क्या होता है इसको समझाना है, तीन नंबर का प्रश्न है। और इसके बाद है हमारे पास कि घड़ियाल परियोजना का संक्षेप में वर्णन कीजिए। क्रोकोडाइल प्रोजेक्ट जो है उसके बारे में आपको लिखना है कि कब लागू हुआ या कब आया था, कौन से ईयर में ये आया था, शुरू की गई थी परियोजना, और इसके बारे में कुछ भी जो डेटा हो आपको मिले उसको आपको लिखना होगा। अब क्वेश्चन नंबर सात, पाँच पाँच नंबर के प्रश्न यहाँ पे स्टार्ट हो गए हैं। तो पाँच नंबर का जो पहला प्रश्न है, द्विबीजपत्री भ्रूण के विकास का वर्णन कीजिए। अथवा अगर आप ये प्रश्न नहीं करना चाहते तो आप कर सकते हैं, पीढ़ियों का एकांतरण क्या है, what is alternation of generations, और एक आवृत बीजी पौधे के जीवन इतिहास का केवल रेखांकित चित्रों की सहायता से वर्णन कीजिए। तो पीढ़ियों का एकांतरण क्या है इसको आप लिख दो। उसके बाद क्या है कि आवृत बीजी पौधे के जीवन इतिहास का रेखांकित चित्रों की सहायता से वर्णन कर दो, यानी कि एक आपको अच्छा सा डायग्राम बनाना है जिससे आवृत बीजी पौधे का पूरा जीवन चक्र समझ में आता हो। क्वेश्चन नंबर आठ है, है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर आठ में पूछा गया है कि निम्नलिखित के सेवन से होने वाले हानिकारक प्रभावों प्रभावों का वर्णन करो तथा इनसे बचने के उपाय लिखो। तो अल्कोहल के हानिकारक प्रभाव और इनसे बचने के उपाय लिखो, ड्रग या नशीली दवाओं से बचने के उपाय और आपको इनके हानिकारक प्रभाव लिखने हैं, और तंबाकू के हानिकारक प्रभाव और इनसे बचने के उपाय आपको लिखने हैं। ये क्वेश्चन कुछ अच्छा लग रहा है, अच्छे से आप इसको ट्रीट कर सकते हैं, अटेम्प्ट कर सकते हैं। पाँच नंबर का क्वेश्चन है। अथवा अगर आप ये क्वेश्चन नहीं कर सक, करना चाहते या आपको नहीं आता तो आपको एक क्वेश्चन मिलता है कि विषाणु द्वारा विषाणु द्वारा उत्पन्न एक रोग का नाम, लक्षण, उपचार तथा बचाव के उपाय बताइए। जैसे आपने विषाणु द्वारा उत्पन्न एक रोग बता दिया इन्फ्लुएंजा, ठीक है, तो इन्फ्लुएंजा के बारे में आप लिखिए, इन्फ्लुएंजा रोग का नाम हो गया, उसके लक्षण क्या है, उसका उपचार क्या है और उससे बचाव के क्या उपाय हैं, ठीक है। इसके बाद विषाणु से कोविड नाइन्टीन भी होता है, हम जानते हैं कोरोना वायरस भी एक वायरस ही है, यानी कि विषाणु है। तो इसके लक्षण आप लिख सकते हैं बड़े आराम के साथ, क्योंकि अभी रिसेंट में चल रहा है। उपचार क्या है, वैक्सीन आई नहीं आई, ढेर सारी बातें इसमें लिखी जा सकती है, और बचाव के उपाय क्या हैं, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हैं अच्छे से, ठीक, क्योंकि कोविड नाइन्टीन भी एक वायरस ही है, एक विषाणु ही होता है। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिक पिरामिड क्या है? पारिस्थितिक पिरामिड क्या है, विभिन्न प्रकार के पिरामिडों का वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन इकोलॉजी से पूछा गया है।
अथवा अगर आपको ये इकोलॉजी का क्वेश्चन नहीं करना है या आपको नहीं आता है तो अथवा में आपको एक विकल्प मिलता है कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा प्रवाह का वर्णन कीजिए, कि इकोलॉजिकल सिस्टम में एनर्जी का फ्लो किस तरह से होता है, विस्तार से आपको वर्णन करना है। जो पाँच नंबर के क्वेश्चन होते हैं उनका कम से कम दो, ढाई से तीन पेज तक आपका आंसर जाना चाहिए अच्छे से, ठीक है। इससे ज़्यादा भी जा सकता है, अगर एक आध डायग्राम एक पेज पे बन गया तो फिर इससे ज़्यादा भी जा सकता है, लेकिन तीन पेज का होना चाहिए। तीन पेज का मतलब दोनों तरफ के पेज नहीं, सिक्स पेज नहीं, टोटल तीन पेज मतलब वन पेज, फिर उसके दूसरे तरफ का टू पेज और फिर एक और पेज। पेज होता है केवल एक तरफ का पार्ट, और पन्ना होता है या लीफ जिसको कहते हैं वो होता है दोनों तरफ का, उसको एक पन्ना या लीफ बोलेंगे, और पेज मतलब सिंगल साइड, ठीक है। तीन पेज का आपको क्वेश्चन करना चाहिए, तीन साढ़े तीन भी कर सकते हैं, चार भी जा सकता है, ठीक है, लेकिन कम से कम तीन का होना चाहिए। तो गाइज़ उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपने इन क्वेश्चन से कुछ प्रेरणा लेकर अपनी तैयारी को अच्छा बनाने का सोचा होगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। भैया exams with MS YouTube channel है, आपका चैनल है, आप सब्सक्राइब करेंगे इसी प्रकार की important videos, tutorials, tips, tricks आपको लगातार मिलती रहेंगी। तो guys thanks for watching and listening me and good luck for your future दोस्तों। Thank you and bye bye.